सारे दुख दूर होने के बाद में मन प्रसन्न होगा, यही तो आपका भ्रम है। जबकि हकीकत तो यह है कि मन प्रसन्न रखो, सारे दुख दूर हो जाएंगे। ईश्वर के लिए खर्च की गई कोई भी चीज बेकार नहीं जाती, चाहे वह समय हो, पैसा हो, सांस हो या संकल्प हो। नमस्कार, मैं हूं Kamal Shrimali, आप सभी का बहुत बहुत स्वागत करता हूं आपके अपने चैनल में और आज का राशिफल यानी कि 31 मई के इस विशेष एपिसोड में। साथ ही आप सभी को बधाई और शुभकामनाएं जिनका आज जन्म दिवस है, मैरिज एनिवर्सरी है या कोई विशेष यादगार दिन है। तो आइए सबसे पहले बात करते हैं आज के पंचांग की। आज 31 मई 2022 को मंगलवार है और आज के विशेष उपाय में घर में रोजाना दीपक जलाने की परंपरा क्यों है, इस एपिसोड के अंत में बतलाऊंगा। संवत दो हज़ार उन्यासी का ज्येष्ठ शुक्ल पक्ष चल रहा है और आज प्रतिपदा है, रात को तीन बजकर के पच्चीस मिनट तक, उसके बाद में द्वितीय आरंभ हो जाएगी। रोहिणी नक्षत्र है प्रातः दस बजे तक, उसके बाद में अगला नक्षत्र आरंभ हो जाएगा और आज चंद्रमा वृषभ राशि में रहेंगे ग्यारह बजकर के उनतीस मिनट तक रात्रि में, उसके बाद में मिथुन राशि आरंभ हो जाएगी, अतः मिथुन का चंद्रमा आ जाएगा। राहु काल की बात करें तो दोपहर तीन बजे से लगा करके चार बजकर के तीस मिनट तक राहु काल रहेगा और राहु काल में कोई नया कार्य, शुभ कार्य आरंभ नहीं किया जाता, ऐसी मान्यता है। लेकिन अब मैं जो शुभ चौगड़े मुहूर्त बता रहा हूँ उसमें आप सारे शुभ कार्य, नए शुभ कार्य आरंभ कर सकते हैं और यह समय काल है प्रातः दस बजकर के तीस मिनट से लगा करके और एक बजकर के बीस मिनट दोपहर तक। यात्रा मुहूर्त की बात करें तो दक्षिण दिशा और पश्चिम दिशा में यात्रा करना शुभ है, वहीं उत्तर दिशा और वायु दिशा में यात्रा करना आपके लिए अच्छा नहीं है, शुभ नहीं है, दिशा शूल रहेगा। ऐसी स्थिति में यदि बहुत ज़्यादा आवश्यक हो तो फिर गुड़ खाकर की यात्रा का आरंभ करना चाहिए। ये दिशाशूल दोष का परिहार हुआ, उपचार हुआ। आइए अब बात करें आज के शुभ ग्रह योगों की। आज सूर्योदयकालीन कुंडली में संख्या योग या संख्या केदार योग, हंस महापुरुष योग, अनफा योग, अदम योग, वेशी योग, सफल अमल कीर्ति योग, काहल योग का साथ मिलेगा। जो काहल योग है इसका अर्थ है कि आप राजनीति में सफल होंगे या कोई विशेष क्षेत्र के आप प्रमुख हो सकते हैं, कोई गांव के प्रमुख हो सकते हैं और या फिर कोई एमएलए हो सकते हैं, एमपी हो सकते हैं। ऐसी स्थिति में जिस कुंडली में ये योग सही स्थान पर है उस व्यक्ति को राजनीति क्षेत्र में अपार सफलता मिलेगी। राजयोग का अर्थ कुछ विशेष होता है, एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी स्ट्रेंथ वाला योग होता है। राजयोग का व्यक्ति जीवन में सफल होता है। राज का मतलब होता है लोगों पर शासन करना, और शासन कौन करता है? जो सुख सुविधाएं भोगते हैं, अर्थात या तो बहुत बड़े बड़े अफसर हो सकते हैं, ब्यूरोक्रेट्स हो सकते हैं, राजनीति वाले लोग हो सकते हैं, और या फिर बहुत बड़े व्यापारी हो सकते हैं। आपकी कुंडली में कितने राजयोग हैं या आपकी कुंडली में राजयोग है या नहीं है, आपकी संतान की कुंडली में या जीवन साथी की कुंडली में, ये आप कैसे ध्यान पड़ेगा? तो उसके लिए ही राजयोग की कुंडली होती है। तो ऐसी स्थिति में जब भी जिज्ञासा हो अपने जो परिवार वालों की राजयोग की कुंडली बनाइए ताकि आपको पता चले कि आपको किसके नाम से इन्वेस्टमेंट करना है, किसके नाम से बिजनेस खोलना है या किसके नाम से प्रॉपर्टी खरीदनी है। जिसकी कुंडली बलवान होगी उसके नाम से कुछ भी करेंगे तो एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी सक्सेस मिलेगी। आइए अब बात करें लाख रुपए की। आपको किसी से बात करते समय हमेशा उनसे आंखें मिला करके बात करें। लोगों से बात करते समय अपनी नज़रें इधर इधर नहीं रखनी, चुरानी नहीं है। यदि आप लोगों से बात करते समय अपनी नज़र चुरा करके बात करते हैं तो लोग आपको धोखेबाज समझ सकते हैं। आंख मिला करके बात करने का एक फ़ायदा यह भी है कि जब सामने वाले से आई कांटेक्ट के साथ बात करते हैं तो सामने वाले को लगता है कि आप उसकी बात को सम्मान दे रहे हैं, ध्यान से सुन रहे हैं और आपका कॉन्फिडेंस झलकता है। आइए अब आरंभ करें आज का राशिफल 31 मई 2022 के लिए। आरंभ कर रहा हूँ मेष राशि से। मेष राशि के लिए राशि से सेकंड हाउस में धन और संपत्ति भाव में चंद्रमा विराजमान है। ये चंद्रमा मिक्स रिजल्ट ही देता है। नक्षत्र तारा सिद्धांत से संपत्ति तारा का सात और अष्टम में 26 डॉट, ये कॉम्बिनेशन मिला करके 75% अच्छे हैं, शुभ है, पॉजिटिव है। साथ ही 25% की वीकनेस आपको मिलेगी। राशि से सेकंड हाउस का चंद्रमा आपको कुछ अड़चनों के साथ में मेंटली अपसेट कर सकता है या उलझन दे सकता है, कसमकस की स्थिति आ सकती है। आपके साथ बहुत बार ऐसा होता है कि आपको ऐसा लगता है आगे बढ़ना चाहिए, नहीं बढ़ना चाहिए, इतना खर्चा करके ये काम करवाना चाहिए, नहीं करना चाहिए। तो ऐसी उधेड़बुन में आप एक ही काम करें, आप थोड़ी देर के लिए ठंडे मन से बैकफुट पर आ जाएं, उसके बाद में सोचें कि आपका एक्सपेंसेस हो जाएगा, खर्च हो जाएगा, लेकिन बहुत कुछ सीखने को भी मिलेगा। आगे बढ़े बिना तो सक्सेस नहीं होने वाली है। आज के दिन अपने साथ में काम करने वाले लोगों के साथ में, पार्टनर के साथ में, या जो भी अपने कलीग्स हैं उनके साथ में भी विचार विरोध हो सकता है। और उनके साथ में विचार विरोध का अर्थ है कि वो आपको कोई न कोई ढंग से लॉस पहुंचाने की काम करेंगे और उससे आपने जो कमिटमेंट किया है आपका कमिटमेंट फेल हो सकता है। इसलिए एक्सपेंसेस चाहे ज़्यादा हो जाए, काम सही समय पर होना चाहिए, ये ध्यान रखिएगा। और राशि से सेकंड हाउस का चंद्रमा लालच प्रवृत्ति में, पाप कार्यों में प्रवृत्त करता है, उससे बचने की सलाह हमेशा देता हूँ, आज भी वही दे रहा हूँ। आज का लकी कलर है ब्राउन और आज का लकी नंबर है नंबर थ्री। आइए अब बात करें वृषभ राशि की। आपकी राशि भाव में फर्स्ट हाउस में ही चंद्रमा विराजमान है, ये बहुत शुभ स्थिति है। और इस स्थिति में इनकम होती है, जो भी अप्रोच करते हैं, जो भी मेहनत करते हैं उसका फायदा मिलता है, संतुष्टि मिलती है। सब मिलाकर के ये कहा जाए कि भाग्य का साथ मिलता है और भाग्य का साथ मिलने से बड़े से बड़ा पहाड़ हिलाया जा सकता है। आज यात्रा के लिए शुभ अवसर है, अर्थात जो भी आज जिस यात्रा का उद्देश्य लेकर के निकलेंगे वो उद्देश्य पूरा होगा। हेल्थ आज बहुत अच्छी रहेगी, सभी प्रकार के सांसारिक सुख या आनंद की स्थिति, संतुष्टि, बहुत अच्छी नींद, ये सब कुछ आपको मिलेगा। और राजनीति क्षेत्र में जो लोग हैं, इंश्योरेंस में लो, जो लोग हैं, मार्केटिंग में जो लोग हैं, जनता के बीच में जाकर के लाइजनिंग का काम करने में जो लोग हैं, उनके लिए आज भारी सफलता की स्थिति है। सब मिला करके आज आप बहुत गेन कमाएंगे, सक्सेसफुल रहेंगे। जिनको इन्वेस्टमेंट करना है या नया इन्वेस्टमेंट इन कैश करना है उनके लिए भी बहुत शानदार स्थिति है। आज का लकी कलर है व्हाइट और आज का लकी नंबर है नंबर फोर। आइए अब बात करें मिथुन राशि की। आपकी राशि से ट्वेल्थ हाउस में एक्सपेंसेस भाव में चंद्रमा विराजमान है।
और ये चंद्रमा शुभ फल नहीं देता है, अशुभ ही माना जाता है। नक्षत्र तारा सिद्धांत से जरूर साधक तारा का साथ सपोर्ट कर रहा है। अष्टक वर्ग में 26 डॉट, ये कॉम्बिनेशन 67% आपका बचाव करेगा। लेकिन राशि से ट्वेल्थ हाउस का चंद्रमा जब भी होता है, व्यक्ति डिप्रेसिव थॉट का शिकार होता है, व्यर्थ में इधर इधर घूमता रहता है, व्यर्थ के खर्चे करता है और बाद में दुखी होता है, परेशान होता है, पछताता है और ऐसे लोग ज़्यादातर शॉपिंग करके फिर अपने आप को कोसते रहते हैं। तो ऐसी स्थिति में दूसरों को दिखावा करने के लिए, दूसरों को दिखाने के लिए पार्टीबाजी मत कीजिए, ना शॉपिंग कीजिए और ना उन पर खर्च कीजिए। आज के दिन जो लोग भी रैश ड्राइविंग के शौकीन हैं, बहुत तेज चला करके अपनी शान समझते हैं, उन लोगों के लिए बहुत खतरा है। आंखों को लेकर के विशेष खतरा है। संबंधियों से आज बहुत गुस्से में बात करने से कोई विवाद की स्थिति आ सकती है और या फिर गलतफहमी से नुकसान खड़ा हो सकता है। अपने किए हुए जो काम है उनसे ही आप डर और बेचैन रहेंगे या किसी न किसी बात से भयभीत रहेंगे और ऐसे में आपको लॉस हो सकता है या फिर कोई न कोई प्रॉब्लम क्रिएट हो सकती है। आज का लकी कलर है वो है पिंक और आज का लकी नंबर है नंबर टू। आइए अब बात करें कर्क राशि की। आपकी राशि से इलेवेंथ हाउस में लाभ भाव में चंद्रमा विराजमान है और ये स्थिति आपके लिए सुखद है। तो ऐसी स्थिति में आप 27 तारीख से कंटिन्यू जो टाइम पीरियड देख रहे हैं वो टाइम पीरियड अच्छा टाइम पीरियड देख रहे हैं, पॉजिटिव टाइम पीरियड देख रहे हैं, लगातार लाभ की स्थिति आपको बनी हुई है। नक्षत्र तारा सिद्धांत के अनुसार जन्म तारा शुभ नहीं है और अष्टक वर्ग में 27 डॉट, ये कॉम्बिनेशन इस चंद्रमा को 67% स्ट्रेंथ देगा, पॉजिटिव बना देगा। और ऐसी स्थिति में आज आपको भरपूर प्रयास करने की आवश्यकता है, क्योंकि आज आप जो भी एफर्ट करेंगे, जो भी मेहनत करेंगे, चाहे आप जॉब में तब भी आपकी मेहनत आपके एम्प्लॉयर को, आपके सीनियर को दिखाई देगी। और मान लीजिए वो एक सप्ताह में एक बार ही आप पर नज़र डालते हैं और उस समय आपको सीरियस काम करते हुए पाते हैं, तो उनकी नज़रों में आप बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट पर्सन हैं। और जो लोग व्यापारी हैं उनको आज लाभ और उन्नति के विशेष संयोग उपस्थित होंगे, कोई बेहतरीन डील मिल सकती है, सौदेबाजी हो सकती है। और जो लोग स्पेकुलेशन में, जो लोग शेयर बाजार में या जो लोग कमोडिटी के थ्रू इन्वेस्टमेंट करते रहते हैं, उनको भारी सफलता के योग है। सब मिलाकर के लाइफस्टाइल में सुधार आएगा, हेल्थ बहुत अच्छी रहेगी और जो लोग यंगस्टर्स हैं वो अपने फ्रेंड से मेल मुलाकात में अपने आप को बहुत ज़्यादा खुशनसीब समझेंगे। और जिन लोगों की जुडिशरी मैटर में कोई कामकाज है उन लोगों को आज सफलता विशेष रूप से मिलेगी। जीवन में सुख की स्थिति बेहतरीन बनी हुई है। तो ऐसी स्थिति में मान लीजिए आपको कुछ परसेंट रिस्क में जाना है तो भी आपको जाना चाहिए, क्योंकि फ़ायदा भी तो बहुत बड़ा होगा। तो आज का लकी कलर है क्रीम कलर और आज का लकी नंबर है नंबर सिक्स। आइए अब बात करें सिंह राशि की। आपकी राशि से टेंथ हाउस में अर्थात प्रोफेशन भाव में चंद्रमा विराजमान है और ये चंद्रमा शुभ माना जाता है।
नक्षत्र तारा सिद्धांत के अनुसार अर्धिमित्र तारा का सात और अष्टक वर्ग में 26 डॉट, ये कॉम्बिनेशन इस चंद्रमा को 100% पॉजिटिव बना रहे हैं। और ऐसी स्थिति में नए कामों में, नई स्ट्रेटजी में, नई प्लानिंग में, नए ढंग से अपने आप को इन्वॉल्व करने में बहुत मजा आएगा या बहुत कॉन्फिडेंस के साथ में कामकाज को आगे बढ़ाएंगे। मान लीजिए आपकी नई जॉब लगी है तो आपका उत्साह भी बहुत शानदार होगा, कुछ न कुछ नया करके दिखाने की चाहत होगी, लेकिन उसमें जल्दबाजी में नुकसान नहीं करना है या कोई मिस्टेक नहीं करनी, यह भी ध्यान रखना है। आपके व्यापार में, आपके कैरियर में, आपके प्रोफेशन में, हर सेक्टर में सफलता के योग बहुत शानदार हैं, इसका आपको फायदा उठाना चाहिए। आज अधिकारों में वृद्धि होगी, साथ ही साथ सम्मान की प्राप्ति, कोई न कोई आत्मविश्वास के लिए कोई बेहतरीन ढंग से सपोर्ट मिलेगा और आज आपको अपने पारिवारिक जीवन में, दाम्पत्य सुख में कोई न कोई खास वस्तु की या इच्छित सुखों की प्राप्ति होगी और इससे आपकी खुशी एक प्रकार से दोगुनी हो जाएगी। आज का लकी कलर है येलो और आज का लकी नंबर है नंबर सिक्स। आइए अब बात करें कन्या राशि की। आपकी राशि से भाग्य भाव में चंद्रमा विराजमान है और ये चंद्रमा बहुत शुभ माना जाता है। नक्षत्र तारा सिद्धांत से साधक तारा का सात और अष्टक वर्ग में ट्वेंटी नाइन डॉट, ये कॉम्बिनेशन इस चंद्रमा को 67% पॉजिटिव, 33% की वीकनेस देगा। लेकिन यही चंद्रमा लाभ भाव का अधिपति भी है और साथ में भाग्य से संबंध जोड़ रहा है, सूर्य के साथ में भी है, क्योंकि सूर्य यहाँ पर द्वादश भाव का अधिपति होकर के भाग्य से संबंध जोड़ रहा है। ऐसी स्थिति में एक्सपेंसेस ज़्यादा होंगे, या ये बोल सकते हैं कि आज के दिन जो एक्सपेंसेस होंगे वो आपको कहीं न कहीं धार्मिक कार्यों में ज़्यादा हो सकते हैं। लेकिन व्यस्तता आज बहुत ज़्यादा रहेगी, अनचाहे खर्च आपको परेशान कर सकते हैं, छाती में दर्द आपको परेशान कर सकता है और साथ ही साथ जो भी आपका कामकाज है उसमें रुकावटें, मानसिक परेशानियां, उलझन आ सकती है। लेकिन अल्टीमेटली बहुत कुछ सीखने का मौका भी आज मिलेगा। इसलिए आप अपने एम्प्लॉयर के साथ में कोई उनको मीटिंग में साथ में जा सकते हैं तो अपनी मन की बात उनको बता सकते हैं, या वो आपसे बहुत कुछ पूछ सकते हैं, आपको जानबूझ करके आपको उकसा सकते हैं कि आप अपने मन की बात उनको बताएं। तो ऐसे में मौका देख करके सही बातें बोलनी चाहिए और हमेशा व्यक्ति की प्रशंसा करनी चाहिए। आज का लकी कलर है रेड और आज का लकी नंबर है नंबर सेवन। आइए अब बात करें तुला राशि की। आपकी राशि से एट्थ हाउस में मारक भाव में चंद्रमा विराजमान है और ये चंद्रमा शुभ नहीं माना जाता है। हालांकि नक्षत्र तारा सिद्धांत के अनुसार मित्र तारा का सात और अष्टक में तीस डॉट, ये कॉम्बिनेशन 67% आपका बचाव करेंगे। लेकिन आकस्मिक आपदाएं या विपत्तियां परेशान कर सकती है, आपके ऊपर झूठे इल्जाम लग सकते हैं। आप लड़ाई झगड़े में, क्रोध और कोई न कोई झुंझलाहट में हाथापाई पे या मार कुटाई में इन्वॉल्व हो सकते हैं, उससे बचना चाहिए, क्योंकि हाथापाई करना, लड़ाई झगड़ा करना, मारपीट करना कोई भी समस्या का समाधान नहीं हो सकता है और आपका जो स्टेटस है वो डाउनग्रेड में चला जाता है। जीवन साथी से विवाद हो सकता है, मतभेद उभर सकते हैं ससुराल वालों के साथ में या घर परिवार के लोगों के साथ में, और आप खुद भी फिर लोक निंदा का शिकार हो जाएंगे, क्योंकि लड़ाई झगड़ा होने से, वाद विवाद होने से कोई आपकी तारीफ तो करेगा नहीं। आपके घर वाले भी कोई इनको ढंग से, इसकी तो आदत है हमेशा ही ऐसा काम करने की, ऐसा करके आपको और बदनाम कर सकते हैं। और जो लोग वृद्ध हैं उनको डाइजेशन सिस्टम में प्रॉब्लम या श्वास की समस्या परेशान कर सकती है, उस ओर आपको सावधान रहना है। आज का लकी कलर है पर्पल और आज का लकी नंबर है नंबर वन। आइए अब बात करें वृश्चिक राशि की। आपकी राशि से सेवंथ हाउस में दाम्पत्य सुख भाव में चंद्रमा विराजमान है और ये चंद्रमा बहुत शुभ माना जाता है। नक्षत्र तारा सिद्धांत से संपत्ति तारा का सात और अष्टक में 26 डॉट, ये कॉम्बिनेशन 100% पॉजिटिव है। और ऐसे में लेन देन में, कोई सौदेबाजी में, ट्रेडिंग में आपको बहुत भारी लाभ की स्थिति हो सकती है। जिन लोगों को कोई टिप मिल जाएगी या जिन लोगों को सलाह मशवरा लेने की आदत है उन लोगों को बेहतरीन सक्सेस मिलेगी। रिसोर्सेज से बहुत फाइनेंशियल गेन मिलेगा। जो ऑलरेडी एक साइड इनकम के लिए सोर्सेज बना के रखते हैं उन लोगों को आज के दिन बेहतरीन गेन मिलेगा। आपके सम्मान में या प्रतिष्ठा में वृद्धि होगी। कोई उनको सर्कल में बड़ा काम हो सकता है और हो सकता है उस सर्कल में आपको मिलने जाना पड़े, जिससे बहुत से नए लोगों के साथ में मिल सकते हैं। जो अपनी ट्रांसफ़र के लिए कोई उनको सोर्स ढूंढ रहे हैं उनको वो सोर्स आज मिल सकता है। सप्तम भाव दाम्पत्य सुख का भाव है और ऐसी स्थिति में दाम्पत्य सुख के अंदर आपको संतुष्टि मिलेगी, सुखी दाम्पत्य जीवन, सांसारिक जीवन का लाभ मिलेगा, अच्छा खाना पीना, घर का अच्छा माहौल आपको प्रेरित करेगा। जो आज यात्रा करना चाहते हैं उनकी यात्रा सुखद रहेगी। आज का लकी कलर है light green colour, lucky number है नंबर फाइव। आइए अब बात करें धनु राशि की। आपकी राशि से सिक्स्थ हाउस में रोग भाव में चंद्रमा विराजमान है और ये चंद्रमा शुभ माना जाता है। नक्षत्र तारा सिद्धांत से क्षेम तारा, कल्याणकारी तारा का सात और अष्टक में तीस डॉट, ये कॉम्बिनेशन इस चंद्रमा को 100% पॉजिटिव बना देता है। ऐसे में आज के दिन जो भी आप एफर्ट करेंगे फाइनेंशियल गेन के लिए, शत्रुओं से समझौते के लिए या कोई प्रॉब्लम को शांत करने के लिए, हेल्थ प्रॉब्लम के लिए, इन सभी में भाग्य आपका साथ देगा। आपके स्टेटस में वृद्धि होगी, आपको यश मिलेगा और आप कोई प्रॉपर्टी से संबंधित कोई काम काज है या इनकम को बढ़ाने से संबंधित कोई काम काज है उसमें सफलता पाएंगे। जो यंगस्टर्स है अपने दोस्तों के साथ में खुशी और आनंद मनाएंगे। विवाहित लोग सुखी पारिवारिक जीवन का आनंद उठाएंगे और जो यात्रा पर जाना चाहते हैं उनकी उद्देश्य पूरा होगा, लाभदायक यात्रा रहेगी। आज का लकी कलर है स्काई ब्लू और आज का लकी नंबर है नंबर नाइन। आइए अब बात करें मकर राशि की। आपकी राशि से फिफ्थ हाउस में शिक्षा और संतान भाव में चंद्रमा मौजूद है और ये चंद्रमा मिक्स रिजल्ट ही देता है। नक्षत्र तारा सिद्धांत के अनुसार प्रत्यारी तारा का साथ शुभ नहीं है और अष्टक वर्ग में तीस डॉट, ये कॉम्बिनेशन मिला करके 50% पॉजिटिव 50% वीक रिजल्ट देंगे।
ऐसी स्थिति में मानसिक परेशानियाँ या चिंताएँ आज ज़्यादा परेशान करेगी, स्पेशली संतान से संबंधित कोई चिंता आपको बहुत ज़्यादा अपसेट कर सकती है। राशि से फिफ्थ हाउस से जब भी वीक स्थिति आती है, आपको स्टमक से संबंधित, इंटेस्टाइन से संबंधित, वायु विकार से संबंधित परेशानियां ज़्यादा आएंगी और जो महिलाएं गर्भवती है उनको ज़्यादा सावधानी, सेफ्टी बरतने की आवश्यकता है। राशि से फिफ्थ हाउस का चंद्रमा जब भी हो, जुए में, सट्टे में, गैम्बलिंग में या मनी मैटर्स में सक्सेस कम मिलती है, फ्रॉड के शिकार ज़्यादा होते हैं, ऐसी स्थिति में बचना चाहिए। राशि से फिफ्थ हाउस का चंद्रमा यात्राओं में सफलता नहीं देता या कोई उनको प्रॉब्लम क्रिएट कर देता है, फिजूल खर्ची हो जाती है, अर्थात अशुभ फल ज़्यादा मिल सकते हैं, इसलिए सोच समझ करके यात्रा करें, बहुत ज़्यादा आवश्यक हो तो फिर जाना ही पड़ता है। आज का लकी कलर है मैरून और आज का लकी नंबर है नंबर नाइन। आइए अब बात करें कुंभ राशि की। आपकी राशि से फोर्थ हाउस में सुख भाव में चंद्रमा विराजमान है और ये चंद्रमा सुख देता नहीं है। नक्षत्र तारा सिद्धांत से प्रत्यारी तारा का साथ शुभ नहीं है और अष्टक में ट्वेंटी नाइन डॉट ये कॉम्बिनेशन इस चंद्रमा को 67% नेगेटिव और सिर्फ 33% ही बचाव के साधन मिलेंगे। ऐसी स्थिति में आज आपको कोई न कोई विरोध का सामना ज़्यादा करना पड़ेगा। आपका सामान चोरी हो सकता है, खो सकता है, या आप खुद रख करके भूल सकते हैं। क्योंकि बहुत बार ऐसा होता है कि हम फ़ोन पर बात करते हुए कहीं जा रहे हैं और आपने अपना स्पेक्स या मोबाइल फ़ोन गाड़ी की छत पर रख दिया और आप अंदर बैठ कर गाड़ी स्टार्ट की और रवाना हो गए। आपने खुद ने ध्यान नहीं दिया कौन सा सामान आपके साथ में था, क्योंकि आप कहीं न कहीं इन्वॉल्व थे कोई बातचीत में या आपका ध्यान कहीं और था। ऐसी स्थिति में नुकसान हो सकता है और आज का दिन वो नुकसान दे सकता है। जो लोग कोई रिलेशनशिप में, फ्रेंडशिप में, वो अपना अधिकार जमाने की कोशिश में ही संदेह के दायरे में आ जाएंगे या अपमानित हो सकते हैं। फोर्थ हाउस का चंद्रमा जब भी खराब होता है या जब भी नेगेटिव स्थितियां ज़्यादा होती है, बचाव के साधन नहीं मिलते, तो फिर छाती में दर्द या बेचैनी या घबराहट से नुकसान हो सकता है, परेशानी आ सकती है। आज के दिन आपको माताजी की सेहत को लेकर के चिंता हो सकती है या उनके साथ में आर्ग्यूमेंट हो सकते हैं। पारिवारिक अशांति, अस्थिर मन स्थिति या आपके कामकाज में अड़चन और असफलता की स्थिति आज ज़्यादा रहेगी। और आप यदि कोई सेंसिटिव पोस्ट पर हैं, बहुत बड़ी पोस्ट पर हैं, तो बहुत सावधान रहें। अपने कंसंट्रेशन को बार बार चेक करें और एक ही प्रॉब्लम को बार बार सोचने की जगह जो भी आपका काम है उसे दो बार चेक करके या अपने किसी भी स्टाफ मेंबर को, साथ में काम करने वाले लोगों को भी बोल करके सपोर्ट ले सकते हैं ताकि वो आपकी कैलकुलेशन को चेक करें, अन्यथा नुकसान हो सकता है। आज का लकी कलर है लाइट पिंक कलर और आज का लकी नंबर है नंबर सेवन। आइए अब बात करें मीन राशि की। आपकी राशि से थर्ड हाउस में पराक्रम भाव में चंद्रमा विराजमान है और ये चंद्रमा शुभ माना जाता है। नक्षत्र तारा सिद्धांत से क्षेम तारा कल्याणकारी तारा का सात और अष्टक वर्ग में थर्टी एट डॉट ये कॉम्बिनेशन हंड्रेड परसेंट पॉजिटिव है।
धन और संपत्ति भाव सेकंड हाउस होता है। सेकंड हाउस से अगला भाव उसकी धन और संपत्ति का होता है। अर्थात आपको प्रॉपर्टी मैटर्स में आज फायदा मिल सकता है। जो भी कामकाज करेंगे, जो भी डील करेंगे, उसमें आपकी स्थिति बहुत ज़्यादा पॉजिटिव रहेगी। आज शॉपिंग कर सकते हैं, ऑर्नामेंट्स पर इन्वेस्टमेंट कर सकते हैं। जान पहचान के सर्कल में, जान पहचान के सेक्टर में वृद्धि हो सकती है या बहुत पुराने फ्रेंड्स, चाहे वो कॉलेज के फ्रेंड है, स्कूल के फ्रेंड है, उनसे टकराना हो सकता है और आपको आश्चर्य होने लगेगा कि वो बहुत बड़ी पोस्ट पर था और आपने ध्यान नहीं दिया। आज अपने कॉम्पिटिटर्स पर, अपने विरोधियों पर आपकी अच्छी पकड़ हो सकती है। आत्मविश्वास और बहुत अच्छी स्ट्रेटेजी प्लानिंग से आप उन पर नियंत्रण स्थापित कर सकते हैं। आज का दिन आपको घर और घर के बाहर हर तरफ सफलता देगा, खुशी देगा, आनंद देगा। और भावुकतावश जो यंगस्टर्स हैं वो आज अट्रैक्शन में आकर के दोस्ती भी कबूल कर सकते हैं या वो बहुत अच्छा टाइम स्पेंड कर सकते हैं। आज का लकी कलर है ब्राउन और आज का लकी नंबर है नंबर टू। ये तो हुई बात आज के राशिफल की। आइए अब बात करते हैं आज के विशेष उपाय की। घर में रोजाना दीपक जलाने की परंपरा क्यों है? सनातन धर्म में देवी देवताओं की पूजा में आरती का महत्वपूर्ण स्थान है। आरती में ईश्वर का गुणगान करते हैं और आराधना करते हैं कि हमारे पापों के लिए हमें क्षमा करें। इससे हमारे मन को शांति और सुकून का आभास होता है। घर में रोजाना सुबह शाम दीपक जलाने की परंपरा क्यों है? क्या होते हैं इसके फायदे? नियमित रूप से दीपक जलाने से घर में पॉजिटिविटी, सकारात्मक ऊर्जा बनी रहती है। ग्रंथों के अनुसार रोज सायंकाल में घर के मुख्य दरवाजे पर दीपक जलाने से देवी लक्ष्मी प्रसन्न होती है, उनका आगमन होता है। सेकंड नंबर, पूजा करते समय घी का दीपक अपने बाएं हाथ लेफ्ट साइड की ओर जलाना चाहिए और तेल का दीपक दाएं हाथ राइट हैंड साइड की ओर जलाना चाहिए। दीपक हमेशा भगवान की प्रतिमा के ठीक सामने लगाना चाहिए। घी के दीपक के लिए सफ़ेद रुई की बत्ती का उपयोग किया जाना चाहिए, जबकि तेल के लिए लाल रंग की बत्ती, लाल धागे की बत्ती श्रेष्ठ बताई गई है। पूजन में कभी भी खंडित दीपक नहीं जलाना चाहिए। धार्मिक कार्यों में खंडित सामग्री शुभ नहीं मानी जाती, कभी शुभ नहीं मानी जाती। दीपक जलाते समय इस मंत्र का जहां तक संभव हो जाप करना चाहिए, उच्चारण करना चाहिए। शुभम करोति कल्याणम आरोग्यम धन संपदाम शत्रु बुद्धि विनाशाय दीपम ज्योति नमोस्तुते। इस मंत्र का सरल अर्थ यह है कि शुभ और कल्याण करने वाली, आरोग्य और धन संपदा देने वाली, शत्रु बुद्धि का विनाश करने वाली दीपक की ज्योति को नमस्कार है। शास्त्रों की मान्यता है कि मंत्र जाप के साथ में दीपक जलाने से घर परिवार में सुख समृद्धि बनी रहती है, स्वास्थ्य लाभ मिलते हैं, धन संपत्ति की प्राप्ति होती है, साथ ही साथ शत्रुओं का विनाश होता है, शत्रुओं की बुद्धि का विनाश होता है या उनका नाश होता है। हमको क्या चाहिए? हमको सुख चाहिए, समृद्धि चाहिए, शांति चाहिए और हमारे जीवन में दुश्मन नहीं आए, उनका विनाश चाहिए, उनका नाश चाहिए। यही तो है इस मंत्र का अर्थ। तो हम सभी को अपने घर में दीपक जलाने की परंपरा और ये छोटा सा मंत्र अपनी संतान को भी सिखाना चाहिए, जिससे कि उनमें भी संस्कार पनप पाए।
मैं कामना करता हूं कि आप स्वस्थ रहें, प्रसन्न रहें, सुरक्षित रहें। अपना और अपने परिवार का बहुत बहुत ध्यान रखें, उनका ख्याल रखें। आप सभी को मेरा नमस्कार, बहुत बहुत शुभकामनाएं। ईश्वर आपकी रक्षा करे। धन्यवाद।